नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूं सब बेहतर होंगे और पढ़ाई लिखाई भी बेहतर चल रहा होगा। किसी को किसी प्रकार का समस्या नहीं होगा, ना ही कोई तकलीफ होगी, ना कोई परेशानी होगी। तो जैसा कि जान रहे हैं कि 2023 खत्म हो गया और 2024 आने वाला है, 2024 शुरू हो चुका है। तो 2024 में तो प्लान करना ही पड़ेगा, क्योंकि 2024 में तो कुछ करना है ना, या 2023 की जैसा इसको भी आजकल करते करते खत्म कर देना है। ऐसा मत कर भाई, ठीक है। तो तैयार हो जाओ, प्लानिंग कर लो और 2024 में जो वैकेंसी मुख्य रूप से आने वाली है उनके बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। थंबनेल आप देखे होंगे कि 2024 में कौन कौन वैकेंसी आने वाली है, ssc में, railway में और भी बहुत सारी चीजों में, तो उनके बारे में हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे, आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है। उससे पहले हम थोड़ा सा एक चीज के बारे में आपको यहाँ बात बताएंगे कि अगर आपको math पढ़ना है, किसी भी जॉब से रिलेटेड, किसी भी जॉब में math आता है और अगर आपको उसका तैयारी करना है, तो आपको अगर math चैप्टर वाइज पढ़ना है तो आप easyway S R O चैनल से जुड़ जाइए, easyway S R O, ठीक है, easyway S R O से, easyway एस आर ओ, जो कि नौ बज के दस मिनट पे सेशन आपका स्टार्ट होगा। एडवांस math से सेशन को हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि अर्थमेटिक आपका बहुत सारा इस चैनल पे पढ़ाया जा चुका है, तो हम लोग एडवांस से सेशन को स्टार्ट करेंगे। एडवांस खत्म करने के बाद आपका अर्थमेटिक पढ़ेंगे। मंडे टू फ्राइडे क्लास करेंगे और ये जो क्लास होगा वो आपका आठ जनवरी से स्टार्ट होगा, तो इसलिए शुरू हो जाइए। आठ जनवरी को भूलिएगा मत, सुबह में नौ बज के दस मिनट पे एडवांस का क्लास जरूर कीजिएगा, ठीक है। math का अगर प्रैक्टिस करना है आपको, सेक्शनल प्रैक्टिस करना है, जैसे केवल math का प्रैक्टिस करना है, तो आप easyway ग्लोबल चैनल से जुड़ जाइए, easyway ग्लोबल, ठीक है, easyway ग्लोबल चैनल से जुड़िए। easyway ग्लोबल चैनल से दस बज के दस मिनट पे सेशन को हम लोग स्टार्ट करेंगे और इस सेशन में जो प्रैक्टिस होगा वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से होगा, क्योंकि जो क्वेश्चन, जिस क्वेश्चन में जो कॉन्सेप्ट लगेगा, जो ट्रिक आएगा, जो फॉर्मूला आएगा, उसके बारे में प्रॉपर डिस्कस करके और क्वेश्चन को सॉल्व करके तब हम लोग आगे बढ़ेंगे। ये भी जो क्लास होगा वो आपका आठ जनवरी से ही स्टार्ट होगा। आठ जनवरी मंडे से आपका क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो आठ जनवरी को सुबह में दस बज के दस मिनट पे easyway ग्लोबल और आठ जनवरी को सुबह में नौ बज के दस मिनट पे easyway एस आर ओ। मतलब कि आपको कुछ नहीं करना है, सुबह में नौ बजे तक नहाए धोए छिले हुए अंडे की तरह तैयार हो जाना है और नौ बजे से ग्यारह बजे तक हमको देना है, ठीक है। और दो घंटे math का क्लास करना है, जिसमें आपका चैप्टर वाइज भी हो जाएगा और प्रैक्टिस भी हो जाएगा, ठीक है। तो तैयार रहिएगा, ठीक है ना, और कमेंट करके बताइएगा कि ये प्लान कैसा है। आगे बढ़ेंगे यहाँ से हम लोग। तो सबसे पहले अगर वैकेंसी के बारे में बात करें तो सबसे जो बल्क में वैकेंसी देती है वो ssc देती है। तो ssc का कैलेंडर रिलीज हो गया, इसमें से आपके लिए कौन कौन वैकेंसी है उसके बारे में बात करेंगे। अगर किसी वैकेंसी पे आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए सिलेबस का और क्वालिफिकेशन का, तो कमेंट करके बताइएगा, हम बात कर लेंगे।
दिखाई नहीं दे रहा होगा, कम दिखाई दे रहा होगा, कोई बात नहीं, बस धैर्य बना करके सुनते जाइएगा। पहला जो है आपका स्टेनोग्राफर का वैकेंसी है। स्टेनोग्राफर मतलब कि आपको स्टेनो शॉर्ट हैंड आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो वैकेंसी आपके लिए नहीं, इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। ये पांच जनवरी को इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, पच्चीस जनवरी तक इसका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, पच्चीस जनवरी तक, और इसका एग्जाम जो होगा वो अप्रैल मई में हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप शॉर्ट हैंड सीख सकते हैं तो फिर ये जॉब जो है बहुत ही बेहतरीन लेवल का जॉब है और इसमें बहुत ही मतलब मजे का जॉब है। आगे बढ़ेंगे यहाँ पे तो अगला जो है आपका एलडीसी ग्रेड लिमिटेड डिपार्टमेंट, तो ये आप छोड़ दीजिए, इसको अभी साइड कर दीजिए। SSA UDC grade limited department है तो ये लिमिटेड डिपार्टमेंट को छोड़ देते हैं। सिलेक्शन फोर्थ फेज जो है आपका ट्वेल्व जो है दो हज़ार चौबीस में आएगा, तो ये जो है एक फरवरी दो हज़ार चौबीस को आएगा और अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक इसका फॉर्म फिल होगा। उसके बाद इसका जो एग्जाम होगा वो आपका अप्रैल मई में होगा। उसके बाद जो आपका, अगर आप ग्रेजुएट हैं और आपके कंधे पे, अपने कंधे पे स्टार लगाना है और आपको पैरामिलिट्री में जाना है तो आप इसके लिए तैयार हो सकते हैं। Sub inspector in Delhi police and central armed police forces, ये जो है ग्रेजुएट लोगों के लिए है। अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं। ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपका हाइट एक सत्तर होना चाहिए, क्योंकि इसका फिजिकल भी प्रॉपर होता है। तो अगर दोनों चीजें हैं तो इसका तैयारी में लग सकते हैं, कोई अलग से तैयारी नहीं होता, बहुत ही बेहतरीन लेवल का है। और math जो हम पढ़ाएंगे उससे बाहर एक क्वेश्चन इसमें नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो होगा आपका पंद्रह फरवरी से इसका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा और चौदह मार्च तक इसका फॉर्म चलेगा और मई और जून में इसका एग्जाम हो जाएगा। अगला आते हैं तो जूनियर इंजीनियर, तो ये भी आपका इंजीनियर लोगों के लिए, इसको छोड़ देते हैं। कॉम्बाइंड हायर सेकेंडरी लेवल मतलब कि सी एच एस एल जो कि एल डी सी है। अगर आप इंटर पास आउट हैं किसी भी स्ट्रीम से, math से, साइंस बैकग्राउंड हो या फिर आपका आर्ट्स हो या कॉमर्स हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप एलडीसी का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, केवल अगर इंटर पास आउट है तो। दो अप्रैल को इसका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, एक मई तक इसका फॉर्म फिल होगा और जून जुलाई में इसका एग्जाम होगा। अगर किसी भी एग्जाम का अगर आप डिटेल्ड सिलेबस चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। और अगर इसका math पढ़ना चाहते हैं एलडीसी का तो आप ज्वाइन कर लीजिए easyway एसआरओ पे, हम प्रैक्टिस चैप्टर वाइज करवाएंगे और ग्लोबल पे प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। तो आपका बाहर नहीं जाएगा। उसके बाद अगर आप इंटर भी अभी पास आउट नहीं है, मैट्रिक के बाद अगर जॉब की तलाश में है कि मैट्रिक के बाद हम हमारा जॉब मिल जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपका mtts मल्टीटास्किंग स्टाफ, ठीक है, जो कि सात मई को इसका फॉर्म आ जाएगा और छह जून तक इसका फॉर्म फिल होगा और जुलाई अगस्त में इसका एग्जाम होगा। तो मान के चलिए कि अगर आप mts का भी तैयारी आज से करेंगे तभी जाकर के जुलाई अगस्त तक पूरा सिलेबस कवर कर पाएंगे, क्योंकि चारों सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, तो अभी से लग जाइए, ठीक है।
उसके बाद जो बात करें तो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो इसके पीछे आप जा सकते हैं, क्योंकि ये जो जॉब है ना, इसको मिनी आईएएस बोला जाता है और ये बहुत ही बेहतरीन लेवल का जॉब है। और मजे का तो बात ही छोड़ दीजिए, कंधे पे तीन सितारा एक बार में लगता है ना, तो फिर जो आपका जो पिताजी है ना, जो छप्पन इंच का सीना कहा जाता है ना, वैसे ही बाहर आ जाता है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप ग्रेजुएट हैं तो इसके पीछे जा सकते हैं, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, जो कि बहुत ही बेहतरीन लेवल का जॉब है, एक्सपीरियंस से बता रहे हैं। और 11 जनवरी को इसका फॉर्म 11 जून को आपका स्टार्ट हो जाएगा और 10 जुलाई तक इसका फॉर्म फिल होगा। सितंबर अक्टूबर में भाई साहब इसका एग्जाम होगा, तो तैयार हो जाइए, ठीक है, अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है तो। math का जिम्मेदारी मेरा है, math कंप्लीट करवा देंगे। reasoning का भी प्रैक्टिस शुरू हो चुका है, शाम को साढ़े सात बजे reasoning का प्रैक्टिस होता है इसी चैनल पे, तो जरूर ज्वाइन कीजिए। वो भी आपका जो प्रैक्टिस होता है वो सीजीएल का ही क्वेश्चन करवाया जाता है उसमें, ठीक है ना, तो वहां से आप आइडिया लगा सकते हैं। बाकी इस चैनल पे हमने पिछला साल का 2023 का सीजीएल का प्री का क्वेश्चन करवाया कुछ सेट, वहां से आप देख सकते हैं कि क्या लेवल रहता है, ठीक है, कोई खास लेवल नहीं रहता, आराम से कर लोगे, ठीक है। उसके बाद इधर देखे तो ये आपके लिए नहीं, उसके बाद इधर जीडी का देखा जाए तो जीडी का जो है आपका सात सत्ताईस अगस्त को इसका नोटिफिकेशन आएगा, स्टार्ट होगा और 27 सितंबर को तक फॉर्म फिल होगा और आपका दिसंबर में जनवरी में एग्जाम होगा। तो ये भी आपके लिए है, अगर आपका मैट्रिक इंटर पास आउट है आप तो यहाँ से आप जा सकते हैं जीडी में, और ये भी आप बढ़िया है, ठीक है। जनरल ड्यूटी हो गया आपका, सीआरपीएफ बीएसएफ army में, अगर इसमें सॉरी army नहीं सीआरपीएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, इन सब में अगर आपको देश की सेवा करने का इच्छा है तो इसका तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए भी math जो हम पढ़ा रहे हैं वहीं से आता है और सबका math मिक्स रहता है। अगर बुक उठा करके देखोगे तो जो क्वेश्चन आज सीजीएल में आया कल जीडी में आ जाता है, परसों mts में आ जाता है, तरसों सीएचएसएल में आ जाता है। तो इसलिए math को बांटो मत, ठीक है। math math है, math को math ही रहने दो, ठीक है। अलग अलग बांट देते हैं, जीडी का math नहीं है, सीएचएसएल का math नहीं है, तो ऐसा मत करो भाई, ठीक है। तो इन सब का तैयारी आप स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि ssc इस बार मेहरबान है आप लोगों पे। इतने दिन पहले कैलेंडर आउट कर दिया, बोल दिया कि भाई तैयारी कर लो आराम से, ठीक है, नहीं तो फिर मत कहना कि टाइम नहीं मिल पाया। तो इस बार लग जाओ भाई, सात आठ महीने देना पड़ेगा, मतलब 2024 दे दो, लास्ट लास्ट तक घर पे ज्वाइन कर जाओ, उसके बाद मजे करते रहना, ठीक है। अब ssc के बाद अगर बात करें तो जो बल्क में वैकेंसी आती है वो आपकी railway में आती है। तो railway में एनटीपीसी का भी वैकेंसी आपका पिछला 2016-17 के बाद आया नहीं है, आपको पता होगा। ग्रुप डी का भी वैकेंसी 18 के बाद नहीं आया और ALP technician का वैकेंसी भी 18 के बाद नहीं आया। तो जैसा कि आप पिछला देखे थे कि 18 में ग्रुप डी और ALP technician दोनों आया हुआ था, तो आप तैयार हो जाइए, इन दोनों का वैकेंसी फिर से आने वाला है और बहुत ही बड़ी संख्या में आने वाली वैकेंसी।
और math reasoning का जिम्मेदारी मेरा होगा और इन दोनों का ज्वाइनिंग आपका math reasoning करवाएगा, ठीक है। तो इसलिए तैयार हो जाओ, सुबह में नौ बज के दस मिनट पे easyway एसआरओ चैनल पे और दस बज के दस मिनट पे easyway ग्लोबल चैनल पे। बहुत ही जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे। इस बार पहले भी जबरदस्त पढ़ते थे, इस बार और भी जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। और अगर math reasoning कंप्लीट है तो इन दोनों का ज्वाइनिंग आपके घर पे होगा। लेकिन कंडीशन है कि ALP का आपको आपको क्वालिफिकेशन पता होना चाहिए, ALP के लिए ITI होना चाहिए। अगर आपके पास ITI है तभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर डिटेल्ड इसका वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और एनटीपीसी के लिए तो इंटर या ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। तो वहां से आप नॉन टेक्निकल भर सकते हैं, ठीक है ना। तो वहां से आप, और तीनों का सिलेबस सेम होता है। ssc का भी बात करें तो इसमें एक इंग्लिश और कंप्यूटर अलग से ऐड हो जाता है, बाकी वही चीजें होती हैं। math इसमें भी वही पढ़ना है, reasoning इसके लिए भी वही पढ़ना है, और कंप्यूटर इसमें भी पढ़ेंगे तो कंप्यूटर से railway में भी एक आध क्वेश्चन आ जाता है, तो उसका भी काम हो जाएगा। इसमें बात करें तो math वही आएगा आपका, reasoning वही आएगा, gk gs आ जाएगा, तो वो तो ssc के लिए भी पढ़ना है, तो एक साथ सबका तैयारी हो जाएगा। चारों पांचों सब्जेक्ट को प्रॉपर टाइम दीजिए और प्लान बना लीजिए और कैसे पढ़ना है सब लग जाइए, ठीक है। और बाकी अगर और कुछ चाहिए आपको मेरे तरफ से तो आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों वैकेंसी है। बाकी आपका बिहार ssc का भी फॉर्म आया हुआ था, तो आप अगर फिल किए हैं तो बहुत ही बढ़िया जॉब है, उसका भी आप तैयारी में लग सकते हैं। यूपी पुलिस का भी अभी फॉर्म आया हुआ था, उसका भी अगर तैयारी करना चाहते हैं तो अगर इन सब के लिए आप math पढ़ना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है, आप आने वाला वैकेंसी आपका ssc हो गया या railway हो गया या अभी यूपी पुलिस आया हुआ था या फिर आपका बिहार ssc हो गया, इन सब के लिए आपको math पढ़ना है किसी के लिए भी। तो आप math चैप्टर वाइज अगर आप अभी नहीं खत्म किए हैं एक बार, तो आपको एक बार तो चैप्टर वाइज खत्म करना ही पड़ेगा। उसके लिए नौ बज के दस मिनट पे easyway एसआरओ चैनल, जिस चैनल पे आप वीडियो को देख रहे हैं, इस पे ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर math चैप्टर वाइज एक बार खत्म कर चुके हैं तो प्रैक्टिस सेशन ज्वाइन कर लीजिए। दस बज के दस मिनट पे easyway ग्लोबल चैनल पे सुबह में आठ जनवरी से दोनों आपका क्लास स्टार्ट हो जाएगा, एक नौ बज के दस मिनट पे, एक दस बज के दस मिनट पे, ठीक है। तो तैयार हो जाइए, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में अगली जानकारी के साथ। बाकी आठ जनवरी से तैयार रहिएगा, सुबह में नौ बजे से ग्यारह बजे तक हमारे साथ रहना है, ठीक है। दो घंटा दीजिए, छह महीने दीजिए, math पूरा का पूरा बदल जाएगा और math में आप बहुत आगे निकल जाएंगे, ठीक है ना। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, thank you.